अध्याय दो हे भाईयों, हम अपने प्रभू यिशू मसीह के आने और उसके पास अपने इकठे होने के विशय में तुमसे विनिती करते हैं कि किसी आत्मा या वचन या पत्री के द्वारा छोकी मानू हमारी ओर से हो ये समझ कर कि प्रभू का दिन आ पहुचा है तुम्हारा मन अचानक स्थिर ना हो जाए और ना तुम खबराओ किसी रीती से किसी के धोके में ना आना क्योंकि वो दिन ना आएगा जब तक धर्म का त्याग न हो ले और वो पाप का पुरुष अर्थात विनाश का पुत्र प्रगट न हो जो विरोध करता है और हर एक से जो परमेश्वर या पूज कहलाता है अपने आपको बड़ा ठहराता है यहां तक कि वो परमेश्वर के मंदिर में बैठकर अपने आपको परमेश्वर प्रगट करता है क्या तुम्हें स्मरण नहीं कि जब मैं तुम्हारे यहां था तो तुम से ये बाते कहा करता था और अब तुम उस वस्तु को जानते हो जो उसे रोक रही है कि वो अपने ही समय में प्रकट हो क्योंकि अधर्म का फेद अभी कार्रे करता जाता है पर अभी एक रोकने वाला है और जब तक वो दूर ना हो जाए वो रोके रहेगा तब वो अधर्मी प्रकट होगा जिसे प्रभु यिशु अपने मूँ की फूंक से मार डालेगा और अपने आगमन के तेज से भस्म करेगा उस अधर्मी का आना शैतान के कारे के अनुसार सब प्रकार के जूठी सामर्थ और चिन्ह और अद्भुत काम के साथ और ना शोने वालों के लिए अधर्म के सब प्रकार के दोखे के साथ होगा क्योंकि उन्होंने सत्य के प्रेम को ग्रहन नहीं किया जिससे उनका उध्धार होता और इसी कारण परमेश्वर उनमें एक भटका देने वाली सामर्थ को भेजे गा ताकि वे जूट की प्रतीती करे और जितने लोग सत्य की प्रतीती नहीं करते वरन धर्म से प्रसन होते हैं सब गंड़ पाई पर हे भाईयो और प्रभु के प्रिय लोगो चाहिए कि हम तुम्हारे विशे में सदा परमेश्वर का धन्यवाद करते रहे कि परमेश्वर ने आदी से तुम्हें चुन लिया कि आत्मा के द्वारा पवित्र बनकर और सत्य की प्रतीती करके उधार पाओ जिसके लिए उसने तुम्हें हमारे सुसमाचार के द्वारा बुलाया कि तुम हमारे प्रभु यिशु मसीह की महिमा को राप्त करो इसलिए है भाईयों स्थिर रहो और जो जो बाते तुमने क्या वचन क्या पत्र द्वारा हमसे सीखी है उन्हें थामे रहो हमारा प्रभु यिशु मसीह आप ही और हमारा पिता परमेश्वत जिसने हमसे प्रेम रखा और अनुग्रह से अनन्त शान्ती और उत्तम आशा दी है तुम्हारे मनों में शान्ती दे और तुम्हें हर एक अच्छे काम और वचन में द्रिड करे